नमस्कार। Jharakhand के दुमका डिस्ट्रिक्ट में एक 16 साल की लड़की Ankita Singh को शाहरुख हुसैन ने जिंदा जला दिया। मुझे पता नहीं कि ये वीडियो रहेगा या डिलीट हो जाएगा या इस वीडियो को हटा दिया जाएगा, लेकिन जब तक ये वीडियो अवेलेबल है, आपके सामने है, इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि उस 16 साल की बिटिया, उस 16 साल की लड़की Ankita Singh को इंसाफ मिल सके। यही है वो शख्स शाहरुख हुसैन जिसने 16 साल की Ankita को जिंदा जला दिया सिर्फ इसलिए कि उसने इसका विरोध किया। देखिए किस तरीके से ये हंस रहा है, एटीट्यूड दिखा रहा है, इसे कोई फर्क नहीं पड़ता कि इसने क्या किया है। इसने एक 16 साल के बच्चे की जान ले ली जिंदा जलाकर, लेकिन इसको इस बात का कोई भी अफसोस नहीं है, ना कोई गिला है, ना कोई शिकवा है, क्योंकि इसको लगता है कि ये छूट जाएगा, क्या करेंगे ये लोग, पकड़ेंगे छोड़ देंगे, यही तो होता आया है हमारे कानून में, है ना। मैं आपको पूरा घटनाक्रम बताता हूं। ये लड़का शाहरुख हुसैन Ankita को बहुत परेशान करता था। यह अक्सर Ankita के आगे पीछे घूमता रहता था, उसका पीछा करता था, उसको हरास करता था, उसका उत्पीड़न करता था और हर बार Ankita इसको इग्नोर करती थी। वो सोचती थी कि क्या इनके मुंह लगना, लेकिन एक दिन जैसे तैसे करके शाहरुख ने Ankita का नंबर निकाल दिया फोन का, और फिर उसने बार बार Ankita को फोन करना शुरू कर दिया और उसको परेशान करना शुरू कर दिया। हर बार उसे कॉल करता, हर बार उसे परेशान करता, धमकी देता, और जब जब Ankita इसके नंबर को ब्लॉक करती तो ये नए नए नंबरों से Ankita को परेशान करता था। फिर एक दिन 8 बजे 22 अगस्त को, 8 बजे की रात 22 अगस्त को ये कॉल करता है किसी और नंबर से और बोलता है कि अगर तूने मेरे बारे में किसी को बताया तो मैं तुझे मार डालूंगा। तो Ankita बहुत डर जाती है। Ankita अपने पापा को ये बात जाके बताती है करीब 10 बजे, जब उसके पापा घर लौटते हैं। ये सुनकर Ankita के पिताजी बोलते हैं कि मैं कल ही जाऊंगा और शाहरुख के परिवार वालों से बात करूंगा इस बारे में। इसके बाद सब लोग घर के सो जाते हैं, लेकिन शाहरुख की सनक इस कदर बढ़ चुकी होती है कि वो Ankita की जान लेने में तुल जाता है। फिर शाहरुख एक प्लान बनाता है। शाहरुख अपने दोस्त नईम खान के साथ एक कनस्तर में पेट्रोल लेके आता है और रात के 4 बजे या कह लीजिए सुबह के 4 बजे जब Ankita सो रही होती है अपने कमरे में, तो उस कमरे की खिड़की खोलकर उस खिड़की के रास्ते Ankita के ऊपर पेट्रोल डाल देता है।
और जैसे ही Ankita को होश आता है, इतने में वो तिल्ली लगाकर Ankita को आग लगा देता है। Ankita तड़प रही होती है, बुरी तरीके से तड़प रही होती है, यहां वहां जाती है, वो सोचती है कि ये क्या हो गया मेरे साथ, वो समझ नहीं पाती कुछ। फटाफट बाथरूम में जाती है और बाल्टी अपने सर पर डाल देती है। और फिर उसकी फैमिली वाले आते हैं, परिवार वाले आते हैं, एक कंबल लेकर उसके ऊपर ओढ़ते हैं और जैसे तैसे करके उस आग को बुझाते हैं। लेकिन इतने में Ankita का पिचानवे परसेंट शरीर जल चुका होता है, 95% बॉडी Ankita की जल चुकी होती है बुरी तरीके से। फिर आनन फानन में जल्दी से एम्बुलेंस को बुलाया जाता है और Ankita को हॉस्पिटल ले जाया जाता है। फिर वहां से उनको रांची शिफ्ट किया जाता है। पांच दिन तक, पांच दिन तक Ankita जिंदगी और मौत के बीच में जूझ रही होती है। Ankita ने अपने बयान दिया, बयान मैं आपको सुनाऊंगा, लेकिन मैं उस वीडियो को आपको नहीं दिखाऊंगा क्योंकि उस वीडियो में Ankita बुरी तरीके से जल चुकी है और मैं नहीं चाहता कि वो वीडियो आप देखिए। लेकिन आप सुन सकते हैं कि Ankita ने क्या बोला, सुनिए आप।
बोला क्या तुम अपने बदमाश हो सच्चा हम तो मारते ही है ऐसा बोला। फिर हमको धमकी दिया परसों रात को फ़ोन करके आठ बजे कि तुमको मारेंगे हम। तो हम घर में अपने पापा को दस बजे रात को आए, पापा को बोले, पापा ने ठीक है सुबह होगा तो देखते हैं। तो सुबह चार बजे आके खिड़की से पेट्रोल फेंक के और आग जला के भाग गया।
तो आ, पेट्रोल कहाँ पर फेंका गया था?
पेट्रोल एगो डिब्बा में दो गो लड़का था वो और एगो छोटुआ था। हम खिड़की हम खिड़की खोल के देखे थे।
उसके साथ और एक लड़का था। आप मुस्लिम बहुल क्षेत्र में रहती हैं?
ना वहाँ पे ज़्यादा मुस्लिम है वो लोग का उधर।
अच्छा।
शाहरुख।
और और उसके साथ एक लड़का जो है?
हाँ छोटू।
और आपको शरीर में कहाँ कहाँ प्रॉब्लम आया है?
सब जगह है टोटल जगह। खाली मुँह थोड़ा सा छोड़ा है बस।
बाकी पूरा शरीर में प्रॉब्लम है।
सुना आपने, पूरी कहानी बताई Ankita ने अपनी जबानी। और Ankita ने यह भी बोला कि शाहरुख के भाई ने धमकी दिया था मुझे कि देखते हैं कौन जेल में डालता है, जेल से निकलेंगे तो सबको देख लेंगे।
उसका भाई क्या बोलता है?
उसका भाई बोला क्या कि जे देखते हैं कौन जेल में ढुकाता है और जेल से निकलेगा तो सबको सिखाएंगे।
हम्म।
जो जो जेल में ढुकाया है वो लोग को लड़की को ख़त्म कर दो मार के।
अच्छा।
हाँ।
ऐसा धमकी देता है।
हाँ धमकी दिया कि कौन जेल में ढुकाएगा देख।
खुल्लम खुल्ला धमकी दी Ankita को कि जेल से निकलेंगे तो देख लेंगे, ना कानून का डर है ना किसी चीज का डर है। ये आरोपी अपने मंसूबों में कामयाब होते जाते हैं और ऐसे ही कोई Ankita, ऐसे ही कोई लड़की को अपना शिकार बनाते हैं, अपनी सनक का शिकार बनाते हैं। एक पिता ने अपनी बेटी को खो दिया, एक माँ ने अपनी बेटी को खो दिया, एक भाई ने अपनी बहन को खो दिया। 16 साल की थी Ankita, एक शिक्षिका बनना चाहती थी, उसका सपना था कि वो एक टीचर बनेगी, लेकिन उसे क्या पता था कि एक सनकी, एक आवारा उसका ये हाल कर देगा, उसको जिंदा जला देगा, वो भी तब जब वो सो रही थी। फिलहाल शाहरुख को गिरफ्तार कर लिया गया है और साथ ही उसका दोस्त नईम खान उर्फ छोटू खान को भी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। मेरी दरख्वास्त है Jharakhand के मुख्यमंत्री Hemant soren जी से कि इन आरोपियों को बख्शा ना जाए, कड़ी से कड़ी सजा इनको मिलनी चाहिए ताकि कोई और Ankita इनकी सनक का शिकार ना बने। मेरा आप लोगों से भी अनुरोध है कि इस वीडियो को शेयर कीजिए, जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिए। मुझे नहीं पता कि ये वीडियो रहेगा या इस वीडियो को डिलीट कर दिया जाएगा, लेकिन जब तक ये वीडियो है आप इस वीडियो को शेयर कीजिए। Justice for Ankita Singh.